स्वागत है आपका नेशन नियूज में और मैं हूरतांभिरा आपके साथ शुक्रवार को साबरमती आश्रम से अमरित महतसव की शुरुवात हुई है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी साबरमती आश्रम पहुँचकर महात्मा गांधी को श्रधानजली दी और साबरमती आश्रम की विजिटर बुक में अपना संदेश लिखा महतसव में अभेग घाट के पास सांस्कृतिक कारक्रमों का आयोजन किया जा रहा है यहीं से प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी दांडी मार्च को हरी जंडी देंगे दरसल अजादी के 75 साल पूरे होने पर अमरित महतसव मनाया जा रहा है होली को लेकर बिहार में शराब की तसकरी तेज हो गई है राज्य में उत्पाद विभाग ने भी विशेश अभियान चला रखा है इसी के तहट बिहार के कई जिलों में आज भी शराब के खिलाफ छापे मारी अभियान जा रही ही रहेगा बेटा के टीपी हाई स्कूल के पास किसान महा पंचायत का आयोजन किया गया इस कारिकरम में मुख्य अतीती के रूप में CPI सचीव दिपंकर भटाचारया पहुँचे इस दौरान दिपंकर भटाचारया ने कहा कि 18 मार्च को विधान सबा घिराओ करने के लिए बिहार के कोने कोने से 6 रत को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया है जिसे की ज्यादा से ज्यादा संख्या में लोग 18 मार्च को विधान सबा घिराओ करने के लिए उपस्तित होंगे सुपॉल के जदिया थाना इलाके में एक फरवरी को एटीम कैश वेन से 45 लाख रुपे की लूट और सिक्योरिटी गाट की हत्या के मामले में पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है दरसल इस मामले में पुलिस ने आक्शन लेते हुए दो अपराधियों को गिरफतार किया है गिरफतार अपराधियों के पास से 9,45,000 रुपे बरामद हुए हैं नहीं इस मामले में S.P. ने बताया कि गिरफतार अपराधियों पर पहले से भी कई गंभीर मामले दर्जे हैं. उसमें से हम लोगों ने एक टीम बना करके हैं. गिरफतार अपराधियों से पूछताच जारी है. पूछताच की जा रही है. आपको बता दें कि अपराधियों के पास से तीन देसी कट्टा एक पिस्टल, 35 से 33.15 की गोली, 10 पिस्टल की गोली और कई अन्य हत्यार बरामद किये गए हैं. जहां पुलिस अपराधियों से अभी पूछताच कर रही है. अपराधि किसी बड़ी घटना को अन्जाम देने के फिराक में थे. जी आपको फिर से बता दें कि खगडिया पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां पुलिस ने गश्टी के दोरान अपराधियों को भारी मात्रा में गोला बारूद के साथ गिरफतार किया है. मुकामा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है दरसल S.P. के निर्देश पर पुलिस ने कुख्या तपराधी महेश यादव को सलीम पूर्थाना शेतर के दियरा इलाके से गिरफतार कर लिया है आपको बता दे कि महेश यादव पर हत्या लूट, आर्म्स के साथ-साथ कई मामले दर्ज हैं आपको बता दे कि मुकामा पुलिस को बड़ी सफलता मिली है जहां पर S.P. के निर्देश पर कुख्या तपराधी महेश यादव को गिरफतार कर लिया गया है आपको बता दे कि महेश यादव पर पहले से भी हत्या लूट, आर्म्स के साथ-साथ कई ऐसे मामले दर्ज हैं यहां पर S.P. के निर्देश पर अपराधी महेश यादव को सलिमपुर्थाना शेत्र के दियरा इलाके से गिरफतार कर लिया गया है जी तो आपको बता दे कि महेश यादव जो कि एक कुख्यात अपराधी है उन्हें S.P. के निर्देश पर गिरफतार कर लिया गया है महेश यादव के महेश यादव पर पहले से भी हत्या लूट और आर्म्स के साथ साथ कई ऐसे मामले दर्स हैं ये मुकामा पुलिस की बड़ी सफलता कही जा रही है जहां पर उन्हेश यादव को गिरफतार कर लिया है और अंगाबाद के जसयव मोड के पास एक ट्रक और आटो के बीच जबरदस टक्कर हो गई हाथसे में दो वेक्ती की घटना स्थल पर मौत हो गई जबकि अन्य साथ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं जिने नस्दीकी अस्पताल में भरती करवाया गया है बताया जा रहा है कि ओटो सवार सभी लोग गुप्त धाम से भगवान शिव का दर्शन कर और अंगाबाद लोच रहे थे इस दोरान यह हाथसा हुआ है जिने आपको बता दे कि ओर अंगाबाद के जसोया मोड के पास एक ट्रक और आटो के बीच जबरदस टक्कर हो गई हाथसे में दो वेक्ति की घटना स्थल पर मौत हो गई है और बताया जा रहा है कि इसमें साथ लोग गंभीर रूप से घायल है फिलाल घायलों का इलाज नस्दीकी के अस्पताल में चल रहा है आपको बता दे कि ये सभी लोग गुप्त धाम की गुप्त धाम से पूजा करके लौट रहे थे जहां पर ट्रक और आटो की टक्कर हो गई और इसमें कई लोग घायल हुए है जबकि दो लोग की मौत भी हो अबी तक और क्या कुछ अपडेट है वहां कि इस घटना अगर बताया जाए तो यह लोग गुप्त धाम की जी लगता है हमारा संपर्क उनसे तूट चुका है हम अपने सायोगी के साथ बने रहेंगे इस खबर पर तो मैं आपको एक बार फिर बता दूँ कि यहां पर अब आप लोग अभी भी घायल बताय जा रहें और उन सभी का इलाद चल रहा है जी आपको एक बार फिर से बता दे कि आटो सवार पे सभी लोग गुप्त धाम से भगवान शिव का दर्शन कर और अरंगा बाद लोट रहे थे जहां पर ट्रक और आटो में टक्कर हो गई झाल प्रक बार आटो में टो रहें जाएंगा रहें प्रक बादो में टाटो में प्रक दोग्ति हैं